मध्यप्रदेश के कई गाउं इन दिनों कैंसर की चपेट में है मालवा निमाड के इन गाउं में कैंसर के मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है एहम बात ये है कि कैंसर ऐसे लोगों में फैल रहा है जिनके परिवार में आज तक ना तो कोई इस बिमारी से पीडित हुआ है और ना ही वो तंबाकू का सेवन करते थे विशेशग्यों का कहना है कि पंजाब की तरह मध्यप्रदेश के इस इलाके में कीटनाश्चक और रसाइनिक खादों के बेतहाशा इस्तमाल से ये हालात पैदा हुए है मध्यप्रदेश में इंदौर जिले के गाउं हरसौला की रहने वाली कौशल्यबाई रीर की हड़ी के कैंसर से जूज रही है अभी तक आठ लाक रुपे से ज्यादा का खर्च कर चुकी कौशल्यबाई की इस बिमारी ने उनका घर बरबाद कर दिया है इसी गाउं के किसान रमेश पाटीदार लंबे वक्त से मूग के कैंसर से लड़ रही है 20 बीगह जमीन पर फसल उगाने के लिए इन्होंने खेत में जम कर कीटनाशकों का इस्तेमाल किया इलाज में लाखो रुपे खर्च हो चुके हैं लेकिन बिमारी ने अब तक पीछा नहीं छोड़ा गाउं में करीब 24 लोग इस बिमारी से जूज रहे हैं और ये महमारी की तरह पहल रही है कई परिवारों में इस बिमारी से होई मौत का मातम आज भी महसूस किया जा सकता है ताज्यूप की बाद तो ये है कि इस बिमारी की चपेट में आने वाले ज्यादत अर लोग तमबाकू या धूमरपान नहीं करते नौजवान लड़के भी इसका शिकार बन रही है हरसौला गाउं में साल 2014 से अब तक दस लोगों की कैंसर से मौत हो चुकी है इंडॉर के सबसे बड़े सरकारी कैंसर अस्पताल में बीते दो सालों से मरीजों की संख्या में 17 से 20 फीजदी का इजाफा हुआ है मज्य प्रदेश के मालवा में हरसौला की तरह और भी कई गाउं है जहां कैंसर अब हमारी का रूप ले चुका है ये एक बड़े खत्रे की घंटी है हरसौला में कैंसर की चाप लोगों के लिए फजीहत बन गई है यहां के किसान जब शहरों में सबजी और दूर लेकर जाते हैं तो लोग उनसे सबजी और दूर नहीं खरीते हैं